नवंबर माह के अंतिम दिन और दिसंबर माह की शुरुआत सिंह राशि के लोगों के लिए कैसी होने वाली है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सत्ताईस नवंबर से तीन दिसंबर तक के सिंह राशि के साप्ताहिक राशिफल के बारे में कि इन सात दिनों में आपके लिए किस तरह के समय का निर्माण हो रहा है, ग्रहों की स्थिति क्या होगी, कौन से ग्रह राशि बदलेंगे, योग क्या बनेंगे और ये सभी चीज़ें आपकी दिनचर्या को, आपके जीवन की हर एक चीज़ को कैसे प्रभावित करेंगी। तो ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको अपनी राशि से जुड़ी जानकारी समय पर। तो देखिए, ये सत्ताईस नवंबर से तीन दिसंबर तक की बात कर रही हूँ मैं। और यहाँ इन सात दिनों में सबसे पहले चंद्रमा की स्थिति अगर हम देखें तो चंद्रमा वृषभ राशि से गोचर करते हुए मिथुन और कर्क इन तीन भावों में सक्रिय रहेंगे। अब सप्ताह की जो शुरुआत है वो बहुत ही शुभ दिन से हो रही है। ये कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि है और बहुत ही शुभ योग इस दिन बने हुए हैं, तो बहुत सुंदर तिथि से इस सप्ताह की शुरुआत है। और दो ग्रहों का राशि परिवर्तन इन सात दिनों में है जो काफी अहम होने वाला है। क्यों अहम होने वाला है ये भी मैं आपको बताती हूँ। सत्ताईस नवंबर को तो बुध का राशि परिवर्तन है। बुध जो है वो धनु राशि में प्रवेश करेंगे। और दूसरा जो परिवर्तन है वो है इस महीने के अंतिम दिन तीस नवंबर को, जो कि शुक्र का राशि परिवर्तन है। और शुक्र अपनी मूल त्रिकोण राशि तुला राशि में जाएंगे, अपनी खुद की राशि तुला राशि में जाएंगे, जहां बहुत बलवान स्थिति में होंगे। अब देखिए, इस सप्ताह में पांच पांच राजयोगों का निर्माण हो रहा है जो काफी विशेष है हर एक के लिए। कौन से योग हैं वो? एक तो बनेगा रोचक राजयोग, दूसरा बनेगा महाधन राजयोग, तीसरा बनेगा गज केसरी राजयोग, चौथा बनेगा मालव्य राजयोग और पांचवा बनेगा शश नामक राजयोग। तो कई राजयोगों का निर्माण हो गया है और जो शुक्र हैं उनकी स्थिति तो बहुत ही उत्तम हो चुकी है। इसके अलावा जो गुरु बृहस्पति और शुक्र हैं वो आमने सामने आ जाएंगे तीस नवंबर से। अब ये राजयोग जीवन में खुशियां ही खुशियां लाने का काम करने वाले हैं। इसके अलावा और भी कितने सारे योग बनेंगे इस सप्ताह में जिनका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तो चलिए अब हम विस्तार से जानते हैं क्या कुछ खास आपके लिए होगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं, कौन सी चीजें ज्यादा बेनिफिट देने वाली आपके जीवन में रहने वाली हैं। तो गुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव में विराजमान हैं, इसीलिए इस दौरान आपको ऐसी चीजों पर देखिए विशेष रूप से ध्यान देना है। जैसे आपको जब भी समय मिले तब आप थोड़ा योग करें, आप थोड़ा सा अपनी बॉडी को फिट रखने के लिए काम करना शुरू करें, ये बहुत ज़रूरी है। और साथ में इस दौरान आपके लिए बेहतर है कि आप एक बजट प्लान करके चलें।
अगर आप एक बजट प्लान करके चलेंगे तो चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। वैसे ये सप्ताह आपके लिए गुड लक लेकर आया है, क्योंकि सप्ताह की शुरुआत कार्तिक पूर्णिमा तिथि से है और इस दिन योग भी बहुत अच्छे बने हैं। शुरुआत से ही आपको शुभ फलों की प्राप्ति तो होगी ही होगी। करियर, कारोबार, इनमें मनचाही प्रगति का योग बना हुआ है। साथ में तरक्की के अवसर भी आपको प्राप्त होने वाले हैं। जो नौकरी पेशा जातक हैं उनके लिए इनकम के एक्स्ट्रा सोर्सेज बनते दिखाई दे रहे हैं। एक तो जहां से देखिए आप जो भी आप काम करते हैं वहां से तो पैसा आ ही रहा है, लेकिन एक्स्ट्रा में आपको कुछ कमाने के मौके मिलेंगे, कुछ नई चीजें आपको देखने को मिलेंगी। किसी मित्र या प्रभावी व्यक्ति की मदद से कुछ लाभप्रद योजनाओं से जुड़ने का मौका भी मिलेगा। लेकिन जब भी आप किसी योजना से जुड़ते हैं, एक चीज हमेशा ध्यान रखें कि वो जेन्युइन है या नहीं, इसका आपको जरूर ध्यान रखना है। कारोबार में, बिजनेस में विस्तार की योजना आपने बनाई है वो साकार होती नजर आएगी, जो आपके लिए खुशी देने वाली होगी। लेखन का काम है आपका, शोध का कार्य है आपका, तो ये सप्ताह बहुत ही शुभ आपको रहेगा, क्योंकि इन कामों के जरिए आपको अपने कार्यक्षेत्र के जरिए, अपने काम के जरिए किसी मंच पर सराहा जा सकता है, पुरस्कार दिया जा सकता है, मान सम्मान बढ़ सकता है और आपके लिए ये इससे बेहतर कुछ नहीं होगा। व्यवसाय के सिलसिले में यात्राओं का योग है और ये यात्राएं आपके लिए सुखद होंगी, लाभप्रद साबित होने वाली हैं। जैसे ही सप्ताह का मध्य समय आएगा, तीस नवंबर को जैसे ही शुक्र का राशि परिवर्तन होगा, गुरु और शुक्र आमने सामने होंगे और राजयोगों का प्रभाव शुरू हो जाएगा। अचानक से कहीं से धन की प्राप्ति हो जाएगी। भूमि भवन से जुड़े सौदे हैं अगर, तो उनमें लाभ प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा, या पैतृक संपत्ति की प्राप्ति के योग बनेंगे। यानी ऐसे लाभ मिलेंगे जो बड़े मोटे तौर पर लाभ देते हैं, जो यानी कि मोटा पैसा देते हैं, ऐसी जगहों से आपके लिए धन प्राप्ति के योग बने हुए हैं। तो देखिए पांच राजयोग हैं, इसके अलावा और भी कितनी सारी ग्रहों की स्थितियां हैं, तो मिलकर जो है ना बिल्कुल एकदम अच्छे से रिजल्ट आपको प्रदान करने वाली हैं। इसके अलावा धन और संपत्ति के साथ किसी प्रिय व्यक्ति से आपको कोई उपहार मिल सकता है या फिर मान सम्मान प्राप्त हो सकता है। यदि आपका कोई मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा है तो उसमें भी आपको राहत मिलने वाली है, उसमें भी आपके फेवर में चीज़ें आने वाली हैं। आपके विरोधी सुलह समझौते की पेशकश कर सकते हैं कि आप बाहर ही सुलह कर लें, समझौता कर लें। तो हर एक चीज़ को बस ध्यान से देखकर आपको काम करना है। मैं अगर प्रेम संबंध की बात करूं तो प्रेम संबंध की दृष्टि से भी अनुकूल है ये। हंसी खुशी के साथ आप अपना समय व्यतीत कर पाएंगे, अवसर मिलेगा अपने एक दूसरे के साथ वक्त बिताने का, अपने पार्टनर को इम्प्रेस करने में कामयाब रहेंगे। जो लोग अभी तक अकेले जीवन जी रहे हैं उनके जीवन में किसी खास व्यक्ति का प्रवेश हो सकता है।
मित्रता प्रेम संबंध में तब्दील हो सकती है। तो बहुत सारे सर्कमस्टांसेस होने वाले हैं। घर, परिवार और जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर बनते दिखाई दे रहे हैं। परिवार के साथ हंसी खुशी का समय बिताने के अवसर भी आपको प्राप्त होंगे। अब देखिए, सप्ताह का जो उत्तरार्ध का समय होगा वहाँ भोग विलास से जुड़ी चीज़ों पर बहुत अधिक खर्च होता हुआ दिखाई दे रहा है। अब आपकी सेहत भी यहाँ अच्छी दिखाई दे रही है कि शुरू में थोड़ा सा बस हाँ अपने आप को देखिए फिट रखने के लिए तो आपको काम करना ही करना है, लेकिन फिर भी जैसे जैसे सप्ताह बढ़ेगा सेहत सुधरती जाएगी। अगर किसी भी रिश्तेदार के साथ वाद विवाद था तो वो खत्म होगा। ये वाद विवाद संबंधी जो दिक्कतें चल रही थी ये आपकी खत्म होती हुई भी मुझे दिखाई दे रही हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो आ, कुछ आपको आराम करने का भी मौका मिलने वाला है और आपके कामकाज में भी तेजी दिखाई देगी। देखिए, स्टूडेंट हैं जो, उनके लिए मैं खास तौर पर कहना चाहूँगी कि उल्टे सीधे कामों में समय नष्ट ना करें, वक्त की बर्बादी ना करें। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। आज अगर आपने वक्त को गंवा दिया तो ये वापस कभी नहीं मिलेगा। ध्यान दें, जो आपको करना है, जो अचीव करना है, उस पर आपको ध्यान देना होगा, तभी जाकर आप अपने जो जो आप जीवन से पाना चाहते हैं, अपने आत्मविश्वास को बढ़ाएं, तभी आप उन नई ऊंचाइयों पर पहुंच सकते हैं। उन नई ऊंचाइयों के ज़रिए आप आगे बढ़ सकते हैं। छात्र जो नौकरी पाना चाहते हैं और अप्लाई भी कर रखा है तो उनको भी अच्छी खबर मिलने वाली है। अब आ जाते हैं हम उपाय के ऊपर की क्या उपाय आप कर सकते हैं। एक तो अपने से बड़ों का सम्मान करें, अपने पिता का आशीर्वाद लेकर जाएं। अगर आप किसी महत्वपूर्ण काम के लिए जा रहे हैं, कोई भी आप काम के लिए निकलते हैं तो पिता का आशीर्वाद लेकर निकलें, तो आपके जो काम है उसके पूरे होने की संभावनाएं कहीं ना कहीं ज़्यादा बढ़ जाती हैं। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।